Hello everyone, welcome to Developing Success. और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Hong Kong का इशू। सो, बहुत लोगों को ये कंफ्यूजन रहती है कि Hong Kong China का पार्ट है या नहीं है। कुछ न्यूज़ चैनल्स में आप देखते हो कि Hong Kong जो है 2047, 2047 में पूरा का पूरा China का हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या है, क्या वो आज China का पार्ट है या नहीं है? तो इस लेक्चर में मैंने ये कोशिश की है कि मैं आपको Hong Kong के बारे में पूरी डिटेल दे सकूँ। और ये रहा आपके सामने वर्ल्ड मैप। सो जब भी हम कोई लेक्चर करते हैं, मैंने आपको हमेशा मैप के थ्रू लोकेशंस दिखाने की कोशिश की है, क्योंकि जब तक आप लोकेशन आपको क्लियर नहीं होगा तो काफ़ी चीज़ें अनक्लियर रह जाती हैं। So map of the world में ये आप देख रहे हो इंडिया, और इंडिया के साथ ये कंट्री है China. सो इसके पहले लेक्चर में हमने Taiwan के बारे में किया था, तो ये है Taiwan और इधर ये छोटा सा पार्ट है Hong Kong का। सो मैं आपको इसको डिटेल मैप भी दिखाऊंगी। सो ये है हमारा मैप China का, जैसे कि आप देख रहे हो China, और China में जो इंडिया का पार्ट है ये इंडिया है। अगर आप रिलेट नहीं कर पा रहे तो ये इंडिया है, और ये तिब्बत का पार्ट है पूरा, और ये जिंगजियांग प्रोविंस है। अगर हम China के ईस्ट कोस्ट की बात करते हैं तो China के ईस्ट कोस्ट में यहाँ है Taiwan, और Taiwan के पास ये गुआंगडाओ जो इनका प्रोविंस है, गुआंगडाओ के नीचे ये छोटा सा जो एरिया है ये है Hong Kong का, ठीक है। और Hong Kong के पास में मकाऊ है। मैं आपको दूसरे लेक्चर में मकाऊ के बारे में भी बताऊंगी, लेकिन इस लेक्चर में हमारा फोकस Hong Kong पे रहेगा। अब मैं आपको Hong Kong का डिटेल मैप दिखाती हूँ। ये देखिए गुआंगडोंग जो प्रोविंस है उसके नीचे जो छोटा सा एरिया था ये है पूरा Hong Kong का एरिया। सो Hong Kong के एरिया में न्यू टेरिटरीज, काउलून और ये आपका लांटाओ आइलैंड, ये पूरा Hong Kong का एरिया है। ओके, काफ़ी छोटा है, अगर आप वर्ल्ड मैप पे देखोगे तो एक डॉट बराबर दिखता है, आ, लेकिन इस एरिया में क्या कंट्रोवर्सी चल रही है और ये China का है या नहीं, ये हमें पता करना है। सो इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पे हम थोड़ा पहले ध्यान देंगे। सो इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पे अगर हम जाएं तो ये पार्ट China के पास ही था। China के पास होने का मतलब है कभी ये किन डायनेस्टी के अंडर था, कभी ये हैन डायनेस्टी के अंदर था, उसके बाद ये मंगोल डायनेस्टी पे आया, मंगोल के बाद ये वुआन पे आया। जैसा कि हम सब जानते हैं पूरे वर्ल्ड में Europeans जो एक्सप्लोरर्स थे, जो सेलर्स थे, वो बहुत सारी जगह ढूंढ रहे थे ट्रेड के पर्पस से, सेटलमेंट के पर्पस से। सो जिस तरह वास्को दा गामा पोर्तुगीज़ से इंडिया आए थे कैलिकट में, जिसको आज हम कोझिकोड के नाम से भी जानते हैं, उसी तरह पोर्तुगीज़ एक्सप्लोरर्स पहली बार ये Hong Kong वाले पार्ट पे आए थे और इन्होंने यहाँ पे एक ट्रेडिंग पोस्ट एस्टैब्लिश किया था जिसका नाम है टमाओ। और ये Hong Kong के पानी में आपने देखा वहाँ पे आसपास वाटर है, वहाँ एस्टैब्लिश किया था ट्रेड करने के लिए। सदर्न China, मतलब सदर्न China ये जो पार्ट है सदर्न China का, इसके साथ ट्रेड करने के लिए इन्होंने अपना पोस्ट यहाँ पे बैठाया था। लेकिन हम सभी जानते हैं कि 1636 में China की लॉन्गेस्ट सर्विंग डायनेस्टी जिसका नाम है किंग डायनेस्टी, उसने अपना राज्य एस्टैब्लिश कर लिया था पूरे के पूरे China में। और ये येलो वाले मैप पे आप देख सकते हो कि पूरा का पूरा किंग डायनेस्टी का एम्पायर येलो कलर में बना हुआ है, आप रिलेट कर पाओगे। और किंग डायनेस्टी ने क्या किया, जैसे ही किंग डायनेस्टी आई उसने सोचा कि बाहर से हम ट्रेड जो करेंगे सिर्फ हम बाहर को चीज़ें देंगे, उनसे लेंगे नहीं। ओके, इसका मतलब हम सिर्फ एक्सपोर्ट पे ज़्यादा ध्यान देंगे, अपनी चीज़ों की आदत बाहरी दुनिया को लगाएंगे, लेकिन उनकी चीज़ें हम इंपोर्ट बहुत कम करने की कोशिश करेंगे, ना के बराबर। ओके, लेकिन आप जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि जो ब्रिटिशर्स आए थे उन्होंने ये जो पोस्ट एस्टैब्लिश किया था वो इसीलिए किया था ताकि वो ट्रेडिंग कर सकें सदर्न चाइना से। लेकिन किंग अथॉरिटी ने क्या किया, कैंटोन सिस्टम के द्वारा ये सारे ट्रेड्स जो हैं ऑलमोस्ट बंद करवा दिए। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि यूरोपियन की जो डिमांड थी वो चाइनीज़ कमोडिटीज़ के लिए बहुत हाई थी, जैसे कि टी, जिस तरह हम इंडिया का दार्जिलिंग पोर्शन, आसाम पोर्शन भी देखते हैं, आज भी उस पोर्शन से काफ़ी सारा 95% जो वहाँ का प्रोडक्शन है यूरोपियन कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट हो जाता है। उसी तरह सिल्क जो है चाइना का, टी जो है चाइना का, वो काफ़ी ज़्यादा फेमस था यूरोप यूरोप में। तो काफ़ी सारा एक्सपोर्ट चाइना मतलब किंग डायनेस्टी करती थी। तो Europeans ये चाहते थे कि उनके वहाँ पे भी जो सामान बन रहा है, जो गुड्स बन रहे हैं, वो भी चाइना में लेके आए। लेकिन चाइना ये बात जानती थी, मतलब किंग डायनेस्टी ये बात जानता था कि चाइना के जो गुड्स हैं अगर वो इंडिया, अगर वो चाइना में आएंगे तो हमें उनको ख़रीदना पड़ेगा प्रेशियस मेटल से। प्रेशियस मेटल्स मतलब हीरे जवाहरात दे के, स्टोन्स दे के, क्योंकि उस टाइम मनी का सिस्टम नहीं होता था। तो हमारे जो सारा वेल्थ है स्टोन्स में, हमारे जो हीरे जवाहरात हैं, वो सारा चला जाएगा। तो चाइना ने क्या किया, बैन कर दिया। लेकिन ब्रिटिश क्या करते थे, वो इंडियन ओपियम चाइना में आ, सेल करते थे। और चाइनीज़ जो लोग थे उनमें बड़ा फेमस था हमारा ओपियम। सो चाइना में सेल करना चाहते थे किंग डायनेस्टी के अंदर। तो एक ड्रग क्राइसिस को देखते हुए किंग ऑफिशियल ने यहाँ पे ओपियम ट्रेड को भी बैन कर दिया। वो नहीं चाहते थे कि चाइना की जो नस्ल है, किंग डायनेस्टी के जो यूथ है वो ख़राब हो, प्लस वो ट्रेड का मैंने आपको इम्बैलेंस पहले ही बताया, वो नहीं चाहते थे कि उनके कंट्री का जो वेल्थ है वो बाहर चला जाए। तो इसी कारण किंग डायनेस्टी को फर्स्ट ओपियम वॉर का सामना करना पड़ा। 1839 से 1842 के बीच में किंग डायनेस्टी और ब्रिटिशर्स के बीच में ये किंग डायनेस्टी का फर्स्ट ओपियम वॉर हुआ। इसमें किंग डायनेस्टी हार गई और उनको Hong Kong का जो आइलैंड है वो कन्वेंशन ऑफ चुएनपी के अंदर ब्रिटिश को देना पड़ा। उसके बाद इन्होंने फिर कोशिश की ट्रेड को बैन करने की, तो दूसरा भी वॉर हुआ। ओके, सेकेंड ओपियम वॉर भी हुआ और सेकेंड ओपियम वॉर के दौरान भी जो कोलून का प्रोविंस है, कोलून का प्रोविंस भी इनको वापस देना पड़ा। किसको देना पड़ा? ब्रिटिशर्स को, कन्वेंशन ऑफ पेकिंग के द्वारा। सो, इसका मतलब कि दो ओपियम वॉर्स लड़ने के बाद Hong Kong की जो टेरिटरीज का काफ़ी पोर्शन है वो ब्रिटिशर्स के पास चला गया।
उसके बाद ये धीरे धीरे जो ये Hong Kong की कॉलोनी है ये फर्दर एक्सपैंड होती रही और 1898 में ब्रिटेन ने क्या किया, 99 ईयर का लीज ले लिया। किससे ले लिया? चाइना से ले लिया। और कुछ यहाँ पे न्यू टेरिटरीज हैं उनको भी अपना पार्ट बना लिया। तो कोलून आइलैंड हमारे पास आ ही गया था, लंताओ आ ही गया था, और न्यू टेरिटरीज जो कि चाइना के मेनलैंड से जुड़ी हुई है वो भी 1898 में हमने लीज के द्वारा ऑब्टेन कर लिया। सो 1898 एक महत्वपूर्ण ईयर है, इसको आप ज़रूर याद रखें। 1898 में 99 ईयर का मतलब निन्यानवे साल का लीज हमें मिल गया था कि ये पोर्शन 99 ईयर्स तक ब्रिटेन के पास रहेगा। ओके, अब क्या हुआ कि 1941 में आपको मालूम ही है कि वर्ल्ड वॉर टू होना था और वर्ल्ड वॉर टू के दौरान जो ईस्ट पोर्शन है उसमें जापान बहुत ही ज़्यादा अग्रेसिव और उभर के दिखा हमें। सो 41 में 25 दिसंबर तक जापान ने ये Hong Kong के पूरे आइलैंड को ऑक्यूपाई कर लिया। ओके, बॉम्ब किया और ऑक्यूपाई किया, अटैक कर लिया, ठीक है। और लगभग चार साल तक Hong Kong के पास, जापान के पास हमारा Hong Kong वाला पार्ट था, लगभग चार साल तक, मतलब वर्ल्ड वॉर टू जब तक चला। और हमें सभी को को मालूम है कि 1945 में अगस्त के महीने में जापान ने सरेंडर कर दिया था वर्ल्ड वॉर में, और जितनी भी टेरिटरीज उन्होंने ऑक्यूपाई करी हुई थी, जितने के भी कब्जा किया हुआ था, उनको उन्होंने छोड़ दिया। सो Hong Kong की जो टेरिटरी है वो फ्री हो गई और ब्रिटेन का जो रूल था वहाँ पे वो वापस आ गया। सो, जैसे ही उन्होंने सरेंडर किया, ब्रिटेन का रूल वापस Hong Kong में आ गया। और इसी दौरान मैं आपको बताऊं, चाइना का जो मेन पार्ट है, मतलब चाइना का जो मेन लैंड है, वहाँ पे सिविल वॉर की सिचुएशन चल रही थी कि सिविल वॉर में, सिविल वॉर का मतलब है माओइस्ट में और जनरल पीपल में, फिर क्वामैन की गवर्नमेंट थी, केएमटी, उनके बीच में एक सिविल वॉर सिचुएशन चल रही थी। सिविल वॉर से काफ़ी लोग मर रहे थे और जो नॉर्मल पब्लिक थी वो बहुत परेशान थी। तो जैसे ही Hong Kong फ्री हुआ, काफ़ी सारा माइग्रेशन चाइना के हर पार्ट से Hong Kong की तरफ आने लगा और काफ़ी लोग चाइनीज़ जो माइग्रेंट्स थे वो सिविल वॉर से बचने के लिए Hong Kong में आके सेटल हो गए। क्योंकि Hong Kong लीज के अंडर था, ब्रिटेन के पास था और यहाँ पे सुख शांति थी, डेवलपमेंट का एक एजेंडा था, सिविल वॉर नहीं था, इसलिए काफ़ी लोग आ गए। और 1949 में, जैसा कि मैंने आपको पहले लेक्चर्स में बताया हुआ है कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना ने टेक ओवर कर लिया चाइना को और People's Republic of China PRC वहाँ पे सेटअप कर दिया। सो, ये सारा कुछ सुनने में बहुत इजी लगता है, लेकिन उस टाइम सिचुएशन बहुत ख़राब थी चाइना में। एक सिविल वॉर की सिचुएशन थी, दो गवर्नमेंट्स के बीच में आपस में लड़ाई थी। केएमटी की गवर्नमेंट Taiwan भाग गई, उन्होंने वहाँ पे अपना रिपब्लिक ऑफ चाइना बसा लिया। माओइस्ट जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया है उन्होंने मेनलैंड चाइना में पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना बसा लिया। तो सिचुएशन जो थी वो बहुत ज़्यादा रोज़ी या बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी और इसीलिए काफ़ी लोग Hong Kong भाग के आ गए। अब क्या हुआ कि एक जब ये आज़ादी हो गई 49 में चाइना सेटअप हो गया, उसके बाद चाइना और ब्रिटिशर्स के बीच में एक डिप्लोमेटिक नेगोशिएशन हुआ और इस डिप्लोमेटिक नेगोशिएशन में एक जॉइंट डिक्लेरेशन दोनों ने दिया। 1984 में हुआ था ये जॉइंट डिक्लेरेशन, जिसमें यूनाइटेड किंगडम मतलब ब्रिटेन एग्री हो गया था कि 1997 में उसका निन्यानवे साल का लीज जो है वो ख़त्म हो रहा है। मैंने आपको बताया था 1898 में लीज पे लिया था इन्होंने 99 इयर्स के लिए, तो 1997 में इनका लीज ख़त्म हो गया और जब ख़त्म हो जाएगा इनका लीज तो ये जो पार्ट है Hong Kong का, इसकी इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल सिस्टम जो है वो चाइना को वापस से ट्रांसफ़र हो जाएगी। सो चाइनीज़ गवर्नमेंट कहती है क्योंकि ये जो जगह थी जो किंग डायनेस्टी के अंदर थी, किंग डायनेस्टी के अंदर जो भी जगह थी उसको आज हम पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना के नाम से जानते हैं। क्योंकि आपने 99 इयर्स लीज पे लिया था, आपकी लीज 1997 में ख़त्म हो जाएगी और जब ख़त्म हो जाएगी तो ये सारी जगह आप इस चाइना को वापस करोगे। तो इस जॉइंट डिक्लेरेशन में जो इम्पोर्टेंट बात हुई थी, बहुत महत्वपूर्ण बात ये हुई थी कि Hong Kong जब लीज ख़त्म होगा Hong Kong का, उसके बाद Hong Kong एक Autonomous स्टेट होगा। Autonomous मतलब क्या कि उसका जो फॉरेन और डिफेंस अफेयर होगा वो तो चाइना के पास होगा, लेकिन उसकी अपनी एक बेसिक लॉ होगी जो चाइना में नहीं है। सो चाइना में जैसा कि आप जानते हो आ, कि प्रेस की फ्रीडम नहीं है, फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है, जब मन चाहे गवर्नमेंट कुछ भी बैन कर देती है, डेमोक्रेसी की सिचुएशन नहीं है। लेकिन Hong Kong चाहता था कि वो एक प्रो डेमोक्रेसी टाइप रहे, इसीलिए उन्होंने वहाँ पे बेसिक लॉ पास करवाया और बेसिक लॉ के तहत ये एग्रीमेंट साइन हुआ कि प्रिंसिपल जो होगा वो होगा वन कंट्री टू सिस्टम का। मतलब कंट्री तो चाइना होगी लेकिन चाइना का जो मेन सिस्टम फॉलो होता है वो सिस्टम Hong Kong में फॉलो नहीं होगा, Hong Kong में बेसिक लॉ फॉलो होगा। सो फॉरेन अफेयर्स और डिफेंस अफेयर्स चाइना के पास होगा, लेकिन इकोनॉमिक और पॉलिटिकल चीज़ वो सारी Hong Kong की एक अलग गवर्नमेंट बनेगी उसमें होगा। सो, बहुत ही हिस्टोरिकल डील थी और इस हिस्टोरिकल डील में Hong Kong वॉज ट्रांसफर्ड, मतलब चाइना को ट्रांसफ़र कर दिया गया एक जुलाई 1997 को, एक 156 इयर्स ऑफ ब्रिटिश रूल के बाद। सो Hong Kong का अपना लीगल सिस्टम है, अपने बॉर्डर्स डिफाइंड है, फ्रीडम है वहाँ पे, लोग प्रोटेस्ट कर सकते हैं, असेंबल कर सकते हैं, फ्री स्पीच है वहाँ पे, प्रेस की फ्रीडम है, जर्नलिज्म की फ्रीडम है। लेकिन ये सारी चीज़ें जो फ्रीडम आप देख रहे हो ये मेन लैंड चाइना में नहीं है। और ये किस के तहत फाइनल हुई थी? बेसिक लॉ। तो Hong Kong में एक बेसिक लॉ है जिसकी वजह से Hong Kong एक Autonomous स्टेट है, पूरा का पूरा चाइना के अंडर नहीं है। अब की जो बात है नाइनटीन नाइन्टी सेवन में जो ये डील फाइनल हुई थी आ, उसके बाद क्या हुआ कि लोग ये क्वेश्चन करते हैं कि क्या Hong Kong रियल में एक Autonomous स्टेट है? तो अगर आप मेरा ओपिनियन जानना चाहें तो नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि Hong Kong की जो लॉ मेकिंग बॉडी है, जो लॉ बनाती है, जिसको हम लेजिस्लेटिव काउंसिल बोलते हैं, उसमें सत्तर मेंबर हैं। और ये जो सत्तर मेंबर हैं, इसमें ज़्यादातर जो मेंबर्स हैं वो Hong Kong की जनता नहीं चुनती। तो कौन चुनता है? एक कमेटी है जिसका नाम है इलेक्शन कमेटी, जिसमें 1200 लोग हैं। अब वो 1200 लोग किसके हैं? चाइना के हैं। अब ये लोग वोट डालते हैं और ये लोग लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर को चुनते हैं और बचे कुचे कुछ थो, थो, थोड़े से सीट्स वो Hong Kong की जनता डायरेक्टली चुनती है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये एक Autonomous स्टेट नहीं है, पूरा का पूरा चाइना के अंडर ही है। क्योंकि अगर लेजिस्लेटिव बॉडी में, लेजिस्लेटिव काउंसिल में अगर वो लोग हैं जो चाइना की कमेटी ने चुना है तो ऑब्वियसली वो प्रो चाइना लोग होंगे। सो इसीलिए Hong Kong की जो काउंसिल है उसको मैं एक डेमोक्रेसी की तरह नहीं देखती हूँ। सो Hong Kong की एक मिनी कॉन्स्टिट्यूशन है जिसका मैंने आपको बताया, जिसका नाम बेसिक लॉ है। और वो ये लॉ ये कहता है कि जो काउंसिल का लीडर है उसको इलेक्ट होना चाहिए डेमोक्रेसी के वे में, डेमोक्रेटिक वे में। बट ये डिसएग्रीमेंट है चाइना और Hong Kong के बीच में, ऐसा नहीं होता। और 1200 मेंबर की एक इलेक्टोरल कमेटी है, वो चुनती है Hong Kong के लेजिस्लेटिव मेंबर्स को। सो चाइनीज़ गवर्नमेंट ने 2014 में बोला था कि वो अलाउ करेंगे वोटर्स को लीडर चूज़ करने के लिए, आ, लेकिन जो लीडर चूज़ होंगे उनमें जो कंटेस्टेंट्स होंगे, जैसे कंटेस्टेंट वन टू थ्री फोर, ये जो कंटेस्टेंट्स होंगे इनको चाइना चुनेगी। तो चाइना आपको चुन के दे देगी कुछ कंटेस्टेंट और इन इनके आपको वोट डालना है, तो वो भी एक प्रॉपर डेमोक्रेसी नहीं हुआ। तो इस इसीलिए हम इस Autonomous रीजन को एक शैम डेमोक्रेसी की तरह देखते हैं, आधी बच्ची कुची डेमोक्रेसी की तरह। अब क्या है कि ये जो डील साइन हुई थी जो मैंने आपको बताया, ये सिनो ब्रिटिश जॉइंट डिक्लेरेशन, इन्होंने ये बोला था कि 28 साल तक ये मामला रहेगा। सो, अब क्या है कि ट्वेंट आज से 28 साल बाद 2047 में ये जो बेसिक लॉ है ये एक्सपायर हो जाएगा। जॉइंट डिक्लेरेशन के हिसाब से 2047 सैंतालीस में ये बेसिक लॉ एक्सपायर हो जाएगा। और एक्सपायर होने के बाद ये जो Autonomous की जो परिभाषा है ये पूरी की पूरी ख़त्म हो जाएगी और जो Hong Kong की किस्मत है उसमें क्या लिखा है उसके बाद हमें नहीं पता। क्या Hong Kong पूरी तरह फ्री हो जाएगा या क्या Hong Kong पूरी तरह चाइना में सम्मिलित हो जाएगा? ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है और 47 कोई बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, इसीलिए चाइना जो है अपनी एक पकड़ बना रहा है हर जगह, Taiwan में, South China Sea में, इंडिया के प्रति भी वो बहुत अग्रेसिव है, बाकी सभी कंट्रीज से पंगा ले रहा है और एक डेमोक्रेसी में बिलीव नहीं करता, प्रेस वहाँ कर्टेल्ड है। सो किस तरह 47 की ये डील फाइनल होगी ये आने वाले सालों में हम देखेंगे। अभी के लिए आप यही समझो कि 1898 में, मैं लेक्चर को समराइज़ कर रही हूँ, कंक्लूड कर रही हूँ, 1898 में आपको 99 ईयर की लीज़ मिल गई थी। किसको मिल गई थी? ब्रिटेन को। और ब्रिटिश को ये जो लीज़ मिली ये 1997 में ख़त्म हो गई। 1997 में जब ये लीज़ ख़त्म हो गई तो Hong Kong ब्रिटिश रूल से आज़ाद हो गया। जैसे ही Hong Kong ब्रिटिश रूल से आज़ाद हुआ तो यूके और चाइना के बीच में एक डील साइन हुई जिसका नाम है जॉइंट डिक्लेरेशन, 1997 में साइन हुई। और वो कहते हैं कि ये डील जो है 50 सालों के लिए साइन हुई थी, 50 इयर्स, और 50 सालों के लिए Hong Kong जो है वो एक Autonomous स्टेट रहेगा, फॉरेन अफेयर्स और उसका डिफेंस चाइना के पास होगा, लेकिन सरकार चुनने का हक, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक जो सारे डिसीजंस होंगे, फ्रीडम ऑफ प्रेस होगा, फ्रीडम टू असेंबल होगा, फ्रीडम ऑफ स्पीच होगा, ये सारा कुछ Hong Kong में होगा जो कि चाइना में नहीं है, और ये इनकी बेसिक लॉ के तहत डिफाइंड है। अब ये बेसिक लॉ जो है ये 50 साल का जो समय है ये 2047 में ख़त्म हो रहा है, और 2047 के बाद क्या Hong Kong पूरी तरह चाइना का हो जाएगा या क्या Hong Kong पूरी तरह चाइना से फ्री हो जाएगा, ये हम आने वाले सालों में देखेंगे। सो I hope कि आपको Hong Kong का ये इशू क्लियर है। और न्यूज़ में आप बहुत बार देखोगे कि Hong Kong के लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, रास्ते पे आ रहे हैं चाइना के खिलाफ, तो आप समझ जाना कि क्यों आ रहे हैं, क्योंकि चाइना कोशिश करती है ऐसे लॉ पास करवाने की अपने मेंबर्स द्वारा उनके लेजिस्लेटिव काउंसिल में, जो कि धीरे-धीरे उनको चाइना के करीब ले जा रहा है Hong Kong को। लेकिन Hong Kong की जनता ये जानती है कि वो चाइना के रेस्ट्रिक्शंस में नहीं रह सकते, उन्हें एक फ्रीडम चाहिए, उन्हें डेमोक्रेसी चाहिए। तो जब भी उन्हें ऐसा शक होता है कि लॉज के द्वारा हमें बांधा जा रहा है, हमें रेस्ट्रिक्ट किया जा रहा है, तो वो रोड पे उतरते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं। और काफ़ी बार 2000 में, 2013 में, 2014 में और रिसेंटली एक्स्ट्राडिशन बिल के तहत भी 2020 में भी हमने Hong Kong में प्रोटेस्ट देखे हैं। सो I hope आप जब भी आप न्यूज़ में, द हिंदू में या कहीं पे भी Hong Kong के बारे में प्रोटेस्ट देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि प्रोटेस्ट क्यों हो रहा है, और इसका कारण आप जब आप पढ़ोगे तो आपको बेटर समझ में आएगा, क्योंकि आपको इसकी पुरानी हिस्ट्री अब पता लग गई है। So thank you so much, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट लेक्चर में।